आज के युग को हम वैज्ञानिक युग के नाम से जानते हैं और ये संभव हो सका है जो हमारा औद्योगिकरण है और नगरीकरण है। तो जब भी हम औद्योगिक विकास की बात करेंगे तो औद्योगिक विकास पूरी तरह से किसी भी देश में उपलब्ध जो खनिज संसाधन है उस पर डिपेंड करती है। जब खनिज संसाधन किसी भी देश में ज़्यादा मात्रा में मिल रहा है तो वहाँ पर खनन कार्य अधिक होगा और उससे संबंधित उद्योग जो हैं वो वहाँ पर स्थापित किए जाएंगे। तो पूरी तरह से औद्योगिक विकास या हम विकास या प्रगति की जब बात करते हैं तो खनिज संसाधनों पर ही डिपेंड करता है या उस पर ही निर्भर है। अब बात ये होती है कि खनिज हम कहेंगे किसे, खनिज संसाधन क्या है? तो प्रकृति पर या पृथ्वी पर मिलने वाले जो भी प्राकृतिक पदार्थ हैं, जिन्हें हम जमीन से खोदकर, भूमि से खोदकर निकालते हैं, उन्हें हम खनिज संसाधन के नाम से जानते हैं। तो जब हम प्राकृतिक पदार्थ कह रहे हैं तो जितने भी जो प्राकृतिक पदार्थ होंगे उनके भौतिक और रासायनिक गुण जो हैं वो अलग-अलग होंगे। तो एक शब्द में नहीं, हम एक लाइन में यदि बात करें तो खनिज पदार्थ पृथ्वी के गर्भ से भूमि को खोद कर निकाले गए प्राकृतिक पदार्थ को हम खनिज कहते हैं। अब जब हम इन खनिजों की विशेषताओं की बात करेंगे तो हम देखते हैं कि हमें कौन-कौन सी विशेषताएं खनिज पदार्थों में देखने को मिलती हैं। पहला तो ये है कि इनका जो वितरण है वो असमान है। कोई भी खनिज पदार्थ जो है वो सभी जगह एक साथ नहीं मिलते। मतलब हम लौह अयस्क की बात कर रहे हैं या कोयले की बात कर रहे हैं, पेट्रोलियम की बात करें, मैग्नीज, बॉक्साइट, किसी भी खनिज पदार्थ की बात करें तो इनका वितरण हमें सभी जगह असमान रूप से देखने को मिलता है। कहीं पर कोई खनिज पदार्थ जो है वो अधिक मात्रा में मिलेगा, कहीं मैग्नीज की अधिकता होगी, कहीं पेट्रोलियम अधिक मात्रा में मिलेगा, कहीं बॉक्साइट अधिक देखने को मिलेगा। तो इनका वितरण जो है वो असमान देखने को मिलता है। और अधिकांश जो खनिज होते हैं वो अधिकांश खनिज क्या, हम सभी खनिज पदार्थों की बात करें तो कोई खनिज जो है जब हम वितरण की बात करेंगे तब देखेंगे इनमें जैव और अजैव, कार्बनिक और अकार्बनिक, धात्विक और अधात्विक वाली जो विशेषताएं हैं वो सभी खनिजों में अलग-अलग देखने को मिलती है। तीसरी जो इसकी विशेषता है, इनका क्षेत्रीय वितरण भी असमान है। हमने पूरे विश्व में इसके वितरण की बात करें या किसी राष्ट्र विशेष में या क्षेत्र विशेष में, तो इनका वितरण जो है वो असमान देखने को मिलता है।
सबसे महत्वपूर्ण इनकी विशेषता है कि खनिज पदार्थ जो हैं वो एक या एक से अधिक जो रासायनिक पदार्थ हैं उनका मेल होता है। मतलब हर खनिज पदार्थ के भौतिक और रासायनिक गुण में हमें भिन्नता देखने को मिलती है। ये चाहे एक कोई भी रासायनिक तत्व की इसमें प्रधानता हो सकती है या एक से अधिक रासायनिक पदार्थों की प्रधानता वाला वो खनिज हो सकता है। फिर अगली इनकी विशेषता देखते हैं कि खनिज की गुणवत्ता, कोई भी खनिज है उसकी जो गुणवत्ता है, क्वालिटी की जब हम बात करते हैं तो गुणवत्ता और उनकी मात्रा के बीच में विपरीत संबंध या प्रतिलोम संबंध जो है वो पाया जाता है। मतलब जिस खनिज की क्वालिटी बहुत अच्छी होगी, अच्छी क्वालिटी वाला जो खनिज है वो उनका वितरण हमें बहुत कम देखने को मिलेगा या उसकी उपलब्धता जो है वो विश्व में कम मात्रा में होगी। लेकिन जिनकी गुणवत्ता कम है या निम्न गुणवत्ता वाला जो खनिज है उनकी मात्रा या उसकी जो उपलब्धता है वो पूरे विश्व में हमें अधिक देखने को मिलती है। हम सामान्य में भी बात करते हैं तो जब क्वालिटी और क्वांटिटी की बात होती है तो कोई भी चीज़ जो क्वालिटी वाली है वो कम होती है और जिनकी क्वांटिटी अधिक है या मात्रा में जो हमें अधिक देखने को मिलती है उनमें क्वालिटी थोड़ी कम होती है। अब अगली इसकी विशेषता है कि खनिज जो है वो अधिकतर समाप्य समाप्य संसाधन होते हैं। समाप्य संसाधन मतलब जब हम खनिज को एक बार उपयोग करेंगे तो उसके बाद हम उसे दोबारा उपयोग में नहीं ला सकते, या हम ये कहें कि हम किसी पृथ्वी के किसी एक भूभाग से खनन कार्य के द्वारा जब खनिज को प्राप्त कर लेते हैं तो वहीं उस स्थान से दोबारा हम उस खनिज को प्राप्त नहीं कर सकते। इसलिए ये हमारा उत्तरदायित्व है कि हम खनिज संसाधनों का जो उपयोग है, या हम ये कहें कि उनका जो सदुपयोग है वो विवेकपूर्ण उपयोग हमें करना चाहिए, ताकि जितनी उपलब्धता हमारे पास उन संसाधनों की है उसका हम विवेकपूर्ण उपयोग करें और उसे भावी आने वाली जो पीढ़ी है या अपने भविष्य के लिए भी हमें उसे संरक्षित रखना चाहिए। फिर हम नेक्स्ट देखते हैं कि कोई भी देश, चाहे विश्व का कोई भी विकसित देश हो या विकासशील देश हो, तो वहाँ वो किसी भी खनिज के मामले में या किसी भी खनिज संसाधन की उपलब्धता में पूरी तरह से आत्मनिर्भर नहीं होता। और इसीलिए हम देखते हैं कि आ, हमारे विश्व में जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की स्थिति है वो बनती है, क्योंकि आ, किसी देश में, किसी राष्ट्र में लौह अयस्क की उपलब्धता है लेकिन वो दूसरे राष्ट्र में उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, या किसी देश में मैग्नीज की, सोने की उपलब्धता है लेकिन दूसरे राष्ट्र में उसकी उपलब्धता जो है वो बहुत कम मात्रा में है और उनकी डिमांड ज़्यादा है। तो उससे संबंधित कोई भी उद्योग जो है वो स्थापित करने के लिए आ, उस संसाधन को, उस अयस्क को आयात करना पड़ेगा, या दूसरा देश जहाँ पर एक्सेस में उसकी उपलब्धता है वो अपने यहाँ से, अपने देश से उस आ, माल को, उस खनिज संसाधन को एक्सपोर्ट करेगा, निर्यात करेगा। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि किसी भी राष्ट्र की जो आत्मनिर्भरता नहीं होती है किसी भी खनिज संसाधन के मामले में, तो ये बात जो है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देती है। अब खनिज से ही जुड़ा हम कुछ विशेष तथ्य देख लेते हैं। जिन कच्ची धातुओं के रूप में हम बार बार जैसे अयस्क की बात करते हैं कि भाई बॉक्साइट का मतलब एल्यूमिनियम का अयस्क जो है वो बॉक्साइट है, है ना, या लौह अयस्क की हम बात कर रहे हैं, तो हम अयस्क क्या चीज़ है? तो खनिज संसाधन से जुड़ा एक विशेष तथ्य यह है कि जिन कच्ची धातुओं में वो खनिज मिलता है उन्हें हम अयस्क कहते हैं। और जिस भाग से, जिस क्षेत्र से खुदाई करके खनन कार्य करके हम उस खनिज को निकाल रहे हैं, तो जिस भाग से हम जहाँ पर वो उपलब्ध है उसे हम खान कहते हैं। और खुदाई करने की जो प्रक्रिया है जिससे हम खुदाई करके उस खनिज को निकाल रहे हैं वो हमारी खनन प्रक्रिया कहलाती है। अब खनन तो हम जब गहराई तक भूगर्भ को या पृथ्वी के धरातल को बहुत अधिक गहराई तक हम खुदाई करके जब उस खनिज को प्राप्त करते हैं तो हम उसे खनन कार्य कहते हैं। लेकिन जब धरातल पर ही हम खुदाई करके या उसके बहुत ऊपरी सतह तक ही खुदाई करके खोद कर हम खनिज को प्राप्त करते हैं तो उसे उत्खनन कहते हैं। तो खनन और उत्खनन में ये छोटा सा डिफरेंस है। हम गहराई में खुदाई कर रहे हैं तो वो खनन कार्य हो गया, और हम धरातली सतह तक थोड़ी ही गहराई में जा रहे हैं या थोड़ा नीचे जा रहे हैं तो हम उसे उत्खनन कहते हैं। अब हम ये देखते हैं कि भारत जो है हमारा देश एक विकासशील देश है, और जैसे हमने बात की थी कि किसी भी राष्ट्र के विकास में वहाँ पर जो उपलब्ध खनिज संसाधन हैं उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो भारत जैसे विकासशील देश में हम ये देखते हैं कि वहाँ के औद्योगिक विकास के लिए यहाँ का जो खनिज संसाधन है वो बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और हमारा देश भी खनिज संसाधनों के मामले में बहुत रिच है, बहुत धनी है और धीरे-धीरे ये यहाँ अपने यहाँ जो उपलब्ध संसाधन है, खनिज संसाधन है, उनका वो उपयोग करता जा रहा है। अब हम खनिज संसाधनों के वर्गीकरण को देख लेते हैं कि कितने प्रकार के खनिज संसाधन होते हैं। पहला है आपका धात्विक खनिज और दूसरा है अधात्विक खनिज। धात्विक खनिज वो खनिज होते हैं जिनमें धातु का अंश पाया जाता है और अधात्विक खनिज जिसमें धातु का अंश नहीं पाया जाता। अब इसमें भी हम देख लेते हैं कि जो धात्विक खनिज होते हैं वो आग्नेय चट्टानों में, प्रमुख रूप से आग्नेय चट्टानों में, आग्नेय चट्टान जो हमारी प्राथमिक चट्टानें हैं उनमें ये उपलब्ध होते हैं या उन्हीं में हमें मिलते हैं। अब धात्विक खनिजों को हम फिर से दो वर्गों में रखते हैं। पहला है लौह धात्विक खनिज और दूसरा है अलौह खनिज। तो लौह खनिज जिसमें आपको लोहे का अंश मिलेगा उसे हम लौह खनिज कहते हैं। जैसे कि लौह अयस्क हो गया, मैग्नीज हो गया, ये सभी जो हैं वो लौह खनिज हैं क्योंकि इसमें लौह धातु का अंश या लोहे के धातु का अंश हमें मिलता है। फिर अलौह खनिज की जब हम बात करेंगे तो जिनमें लोहे का अंश नहीं मिल रहा है, जैसे कि आपका तांबा हो गया, बॉक्साइट हो गया, ये सभी जो खनिज संसाधन हैं वो अलौह खनिज के अंतर्गत आते हैं क्योंकि इनमें लोहे का कोई भी अंश नहीं मिलता है। अब जब हम अधात्विक खनिज की बात करेंगे तो इसको भी हम फिर से दो वर्ग में रखते हैं। पहला है आपका कार्बनिक और दूसरा है अकार्बनिक। कार्बनिक खनिजों में हम ये देखेंगे कि इसमें जीवाश्म के अंश मिलते हैं, जैसे कि कोयला हो गया, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी। और जब हम अधात्विक खनिज की ही बात कर रहे हैं तो हमें एक बात ये ध्यान देनी होगी कि जैसे धात्विक खनिज आग्नेय चट्टानों में मिलती है, उसी प्रकार अधात्विक खनिज जो है वो हमें अवसादी शैलों में मिलती है। तो नेचुरली है कि जब हम जीवाश्म ईंधन के रूप में मिलने वाले जो खनिज हैं, जिसे हम जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं या जीवाश्म खनिज की जब हम बात कर रहे हैं तो उसमें जीव के अवशेष मिलेंगे हम, चाहे आ, किसी भी प्रकार का वो जीव जंतु हो या वनस्पतियां हों, तो यहाँ पर हमें जीवों के अवशेष जो हैं वो मिलते हैं जीवाश्म खनिज में। और जैसे हमने बात की कि कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, तो हम सभी को पता है कि कोयला भी जो है उसमें वो जो प्राकृतिक वनस्पति के दबने से उसमें जो प्रक्रिया हुई है उससे कोयले का निर्माण हुआ है। और पेट्रोलियम जो है वो विभिन्न प्रकार के जो जीव जंतु हैं उनके दबने से पेट्रोलियम का निर्माण हुआ है। या हम ये कहें कि आ, किसी भी प्रकार की जो प्राकृतिक वनस्पति है और जीव जंतु, ये सब कालांतर में दब गए और इनमें जो रूपांतरण की प्रक्रिया हुई दाब और ताप के परिणाम स्वरूप, तो ये जीवाश्म खनिज जो है वो हमें प्राप्त हुए। अब जब हम अकार्बनिक की बात करें तो हम इसे जीवाश्म ईंधन या हम ये कहें कि सबसे पहली बात तो इसमें जीव के किसी भी आ, प्रकार के कोई अवशेष नहीं मिलते, जीव अवशेष नहीं मिलते और हम इसे जीवाश्म ईंधन के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते। जैसे कि आपका हो गया अधात अकार्बनिक के अंतर्गत हम बात करें तो आपका चूना पत्थर है, ग्रेफाइट है, माइका है, ये सभी जो हैं वो आपके अकार्बनिक खनिजों के अंतर्गत शामिल होते हैं। जब हम खनिजों के वितरण की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि हमारे भारत देश में कुछ प्रमुख क्षेत्र हैं जहाँ पर खनिज संसाधन जो है वो अधिक मात्रा में उपलब्ध होते हैं। और विशेषकर हम ये देखेंगे जो खनिज हैं वो प्राचीन चट्टानों में ही हमको अधिक देखने को मिलते हैं। तो पहला जो क्षेत्र है हमारा, जिसे हम उत्तर पूर्वी क्षेत्र की जब बात करते हैं तो इसमें देखते हैं छोटा नागपुर का पठार और ओडिशा का पठार और इसके साथ साथ तेलंगाना का पठार जो है वो शामिल है आपके उत्तर पूर्वी क्षेत्र में। अब इसमें हम देख लेते हैं कि किस किस प्रकार के इस क्षेत्र में हमको खनिज संसाधन देखने को मिलते हैं। तो लौह अयस्क हो गया, डोलोमाइट हो गया, चूना पत्थर है, बॉक्साइट है, अभ्रक है और मैग्नीज। इसके साथ साथ थोरियम, यूरेनियम, ये सभी जो हैं और आपका कोयला, तांबा, ये सभी खनिज संसाधन आपको उत्तर पूर्वी क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। तो उत्तर पूर्वी क्षेत्र में आपका छोटा नागपुर का पठार हमने बात की, उड़ीसा का पठार और तेलंगाना का पठार, ये सब पठारी क्षेत्र के अतिरिक्त भी हम देखेंगे कि यहाँ पर जो दामोदर नदी घाटी है और छत्तीसगढ़ में कोयले का जो है विस्तृत भंडार हमें देखने को मिलता है। और ये पूरे खनिज संसाधनों की जो उपलब्धता है वो हमारे लौह इस्पात उद्योग को एक मजबूत आधार प्रदान करता है। लौह इस्पात उद्योग की उपस्थिति के साथ ही साथ हम यहाँ पर इस क्षेत्र में ये देखेंगे कि एल्यूमिनियम उद्योग या एल्यूमिनियम संयंत्र भी जो है इस क्षेत्र में बहुत अधिक मात्रा में स्थापित हैं, क्योंकि इन दोनों ही उद्योगों के लिए कच्चा माल यहाँ पर उपलब्ध मिलता है। खनिज की दूसरी पेटी हम अपने भारत में जो हमारा दक्षिण दक्षिणी पश्चिमी पठार है यहाँ पर देख रहे हैं।
ये पेटी जो है वो कर्नाटक के पठार और साथ ही साथ इसके अंतर्गत जो तमिलनाडु का पठार है, इन दोनों ही क्षेत्र में हमको विस्तृत देखने को मिलता है। यहाँ पर हम ये देखेंगे कि लौह अयस्क है, मैग्नीज है, बॉक्साइट है और कुछ अधात्विक खनिज भी हमें यहाँ पर उपलब्ध देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एक बात और है कि जो सोने की खाने हैं, है ना, विशेष रूप से सोने की जितनी भी खदानें हैं, खाने हैं, वो हमें इसी दक्षिण पश्चिमी पठारी क्षेत्र में देखने को मिलते हैं। और विशेष रूप से यहाँ पर कोयले की उपलब्धता हमें कम देखने को मिलती है और कोयले की कमी के कारण यहाँ पर जो भारी उद्योग हैं इनका विकास नहीं हो पाया है। तो ये हो गया हमारा दक्षिण पश्चिमी पठार। अब इसके बाद हम देखते हैं उत्तर पश्चिमी प्रदेश। तीसरा जो क्षेत्र है हमारा उत्तर पश्चिमी प्रदेश, इसमें हम देखेंगे इस पेटी का विस्तार जो है वो पूरा खंभात की खाड़ी से लेकर आपके राजस्थान की अरावली श्रेणियों तक विस्तृत देखने को मिल रहा है। खंभात की खाड़ी से अरावली की श्रेणियों तक। हम ये देखेंगे कि यहाँ पर हमें पेट्रोलियम और प्राकृतिक प्राकृतिक गैस जो है वो विशेष रूप से यहाँ पर उपलब्ध हमें मिलते हैं और इन सब के साथ ही साथ जो अलौह धातुएँ हैं, अलौह धातुएँ हैं, जैसे तांबा है, चांदी है, सीसा या जस्ता, इसकी हम बात करेंगे तो ये भी हमें उत्तर पश्चिमी प्रदेश में उपलब्ध देखने को मिलते हैं। और जब हम विशेष रूप से राजस्थान की बात करेंगे तो राजस्थान में हमें इसके साथ ही साथ बलुआ पत्थर, ग्रेनाइट, संगमरमर और जिप्सम, ये भी हमें विशेष रूप से यहाँ पर राजस्थान में देखने को मिलते हैं। तो ये तीन क्षेत्र हो गए हमारे जहाँ पर खनिजों या खनिज संसाधन जो है वो हमें अधिक मात्रा में उपलब्ध मिलते हैं। पहला हमने देखा उत्तर पूर्वी पठारी क्षेत्र, दूसरा हमने देखा दक्षिण पश्चिमी पठारी क्षेत्र जिसमें कर्नाटक और तमिलनाडु का क्षेत्र हमारा आता है। इसके बाद हम उत्तर पश्चिमी प्रदेश की बात की जो पूरा आपका खंभात की खाड़ी से लेकर अरावली की श्रेणियों तक विस्तृत है। तो ये तीन क्षेत्र हो गए। अब हम बात करते हैं लौह इस्पात या हम लौह अयस्क के विषय में बात करते हैं। अलग-अलग खनिजों का हम अलग-अलग वितरण देखेंगे, किस क्षेत्र में इसकी उपलब्धता है, इनकी क्या विशेषताएं हैं, इन सभी पर अब हम आगे चर्चा करते हैं। अब हम लौह अयस्क पर चर्चा करते हैं। हम सभी को पता है लोहा जो है वो वर्तमान समय में ऐसा किसी के भी जीवन का कोई हिस्सा नहीं है जहाँ पर लोहा जो है वो किसी न किसी रूप में प्रयोग किया जाता हो। और विशेष रूप से जब हम उद्योगों की बात करें तो उद्योग के लिए तो ये एक आधारशिला का काम करता है, या हम ये कहें कि किसी भी औद्योगिक विकास विकास के लिए हम इसे उसका बैरोमीटर मान सकते हैं। ये एक पैमाने के रूप में है, मतलब विश्व के हर क्षेत्र में कम या अधिक रूप में हमको लोहे की उपलब्धता तो देखने को मिलती ही है। और साथ ही साथ हम ये देखते हैं जहाँ पर लोहा या लौह अयस्क जो है वो अधिक मात्रा में हमें उपलब्ध मिल रहा है, वहाँ पर हम ये देखेंगे कि उस क्षेत्र का विकास उतना ही अधिक है। क्योंकि हम कह रहे हैं ना कि आर्थिक विकास के बैरोमीटर के रूप में हम लौह अयस्क को वर्तमान समय में मानते हैं। क्योंकि कोई भी उद्योग स्थापित करना होगा तो उसके लिए चाहे एक छोटी सी सुई से लेकर एक बहुत भारी मशीनों तक की जब हम बात करेंगे तो सभी के लिए हमें लोहे की आवश्यकता पड़ती है, लौह अयस्क की आवश्यकता पड़ती है। वो किसी न किसी रूप में आ, हमारे दैनिक दिनचर्या के जो अलग-अलग वस्तुएं हैं उसमें भी वो उपयोग किया जाता है। तो ये अब हम कह सकते हैं कि हमारी अनिवार्यता के रूप में भी उभर कर आ रहा है। अब आ, क्या विशेषताएं हैं जिसके कारण आ, ये इतना उपयोगी है? तो पहले तो हम देखते हैं कि लौह अयस्क जो है इसमें बहुत टिकाऊपन होता है, है ना, क्योंकि ये बहुत कठोर होता है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं कि हम लौह अयस्क को पीट कर, है ना, इसकी चादर भी बना सकते हैं और चादर से लेकर हम ये कहें कि इसके पतले पतले तार भी जो हैं वो खींचे जा सकते हैं। इसकी अलग-अलग क्वालिटी हम जिस रूप में इसे ढाल लें। इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें चुंबकीय गुण भी होता है लोहे में, और साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि लोहा जो है वो एक बार किसी उपयोग में, किसी संसाधन के रूप में, किसी वस्तु या पदार्थ के रूप में जब वो उपयोग हो रहा है तो इस लोहे को हम फिर से पुनः गला कर और दोबारा उपयोग में ला सकते हैं। तो एक प्रकार से लोहा जो है ये हमारा चक्रीय संसाधन है, इसलिए इसकी उपयोगिता और अधिक बढ़ जाती है क्योंकि हम इसे रीयूज कर सकते हैं। अब मानव ने आ, हमारे आ, यदि हम आ, प्राचीन समय में भी जाएं तो मनुष्य ने लोहे का उपयोग करना कब सीखा या आ, कब जो है वो इसका आविष्कार किया, एकदम ठीक तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन आ, हम लगभग 4000 ईसा पूर्व की बात करें तो हम देखते हैं कि वहाँ पर आ, मिस्र और चीन में लोहे का प्रयोग किया जाने लगा था। और साथ ही साथ हम अपने भारत देश में देखें तो हमारे दिल्ली का जो कुतुब मीनार है और जो अशोक स्तंभ है, वो आपका लोहे का बना हुआ है। तो ये जो है वो हमारे लोहे की उपयोगिता को बताते हैं कि हम कितने प्राचीन समय से लोहे का उपयोग जो है करते आ रहे हैं। अब हम ये देखते हैं लौह अयस्क के भी अलग-अलग प्रकार होते हैं। अब हम लौह अयस्क के प्रमुख प्रकारों के विषय में बात करते हैं। चार प्रकार से प्रमुख अयस्क होते हैं लोहे के। तो सबसे पहला हम देखते हैं जो उत्तम किस्म का होता है वो आपका मैग्नेटाइट लौह अयस्क है। मैग्नेटाइट लौह अयस्क में ये गहरे काले रंग का होता है, इसकी विशेषता है और इसमें लगभग हमें बहत्तर से पचहत्तर प्रतिशत जो है धातु का अंश देखने को मिलता है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि मैग्नेटाइट जो लौह अयस्क है वो आपको आग्नेय शैलों में ही देखने को मिलेंगे। ये कठोर होते हैं और साथ ही साथ हम देखते हैं कि इसमें चुंबकीय गुण मिलता है और चुंबकीय गुण मिलने के कारण ही हम इसे मैग्नेटाइट अयस्क कहते हैं। दूसरा जो है, हाँ, मैग्नेटाइट के बाद उत्तम किस्म का जो लौह अयस्क होता है वो आपका हेमेटाइट है। हेमेटाइट को, हेमेटाइट का जो यूनानी भाषा में आ, इस शब्द का अर्थ जो है रक्त होता है। तो हम ये देखेंगे कि ये लाल रंग का और आ, कभी हमें काले रंग का भी देखने को मिलता है आपका हेमेटाइट जो अयस्क है। और विशेष रूप से हम देखेंगे कि हेमेटाइट अयस्क लाल रंग का ही होता है और इसमें जो लोहे का अंश है, लोहे धातु का अंश हमें लगभग 60 से 70% के बीच में मिलता है। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि इसकी क्वालिटी मैग्नेटाइट की अपेक्षा थोड़ी कम होती है, लेकिन ये एक अच्छी किस्म का ही लौह अयस्क होता है और विश्व में सबसे अधिक मात्रा में हमें हेमेटाइट अयस्क जो है देखने को मिलेगा। और ये जो अयस्क है ये आपको अवसादी चट्टानों में मिलते हैं। भारत में देखेंगे हम तो इस लौह अयस्क जो प्रकार है वो आपके झारखंड, ओडिशा और छत्तीसगढ़, इन तीन जगहों पर आपको विशेष रूप से मिलेगा। और साथ ही साथ कुछ मात्रा में जो हेमेटाइट लोहा है वो आपके कर्नाटक और महाराष्ट्र में भी उपलब्ध है। इसके बाद तीसरा है आपका लिमोनाइट, लिमोनाइट अयस्क। लिमोनाइट अयस्क में ये तीसरे नंबर के या तीसरी हम क्वालिटी में देखें तो तीसरे नंबर पर आता है, क्योंकि इसमें जो लोहे का अंश है वो लगभग 60% के आसपास देखने को मिलेगा। और ये जो लिमोनाइट अयस्क है इसका रंग पीला और हल्का भूरा होता है। ये जो है वो आपके आ, किसी भी जलीय क्षेत्र हम ये कह सकते हैं तलहटी या तलछटी वाली जो चट्टाने हैं उन उन क्षेत्रों में हमें उपलब्ध मिलेगा। तो भारत में जब हम बात करेंगे तो आपका पश्चिम बंगाल का रानीगंज हो गया और जो कोयला क्षेत्र हैं, कोयला क्षेत्रों में आपके निम्न गोंडवाना क्षेत्र जो है यहाँ पर ये आपको लिमोनाइट अयस्क मिलेगा। फिर है आपका सीडेराइट। सीडेराइट में लोहे का अंश 40 परसेंट और उससे भी कम हमें मिलता है और ये सबसे निम्न किस्म का या निम्न कोटि का, निम्न क्वालिटी का जो है लौह अयस्क होता है। तो ये हो गई बात लौह अयस्क की। अब हम जो लौह अयस्क है उसका वितरण देखते हैं कि ये भारत में कहाँ-कहाँ पर मिलते हैं। अब हम भारत में अलग-अलग राज्यों में लौह अयस्क के वितरण की बात करते हैं तो देखते हैं ओडिशा। ओडिशा जो है वो भारत का 40% लौह अयस्क उत्पादित करके पहले स्थान पर है। और ओडिशा में हम देखेंगे ओडिशा का क्योंझर है, मयूरभंज है, संबलपुर, बरसुआ, बोनाई और बादाम पहाड़, ये जो क्षेत्र हैं वो ओडिशा के प्रमुख लौह अयस्क जो उत्पादक क्षेत्र हैं। अब दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं भारत में गोवा। भारत में गोवा राज्य जो है वो भारत का 20% लौह अयस्क उत्पादित करके दूसरे स्थान पर है। और गोवा के क्षेत्र हम देख लेते हैं लौह अयस्क उत्पादक, इसमें प्रमुख रूप से है आपका पिरना अदोल, पाले ओनरा, कुडनेम और पिसरूलेम जो है यहाँ पर जो है प्रमुख रूप से लौह अयस्क उत्पादित किए जाते हैं। फिर तीसरा हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ राज्य जो है वो भारत का लगभग 18% लौह अयस्क उत्पादित करके तीसरे स्थान पर है। यहाँ पर दुर्ग और बस्तर जो जिला है वो प्रमुख रूप से लौह अयस्क उत्पादित करता है। बस्तर में बैलाडीला जो है, यहाँ पर हम देखेंगे कि एशिया की सबसे बड़ी यंत्र सुसज्जित खदान हमें देखने को मिलती है। अकेले बैलाडीला की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर पूरे भारत का लगभग 11% लौह अयस्क उत्पादित किया जाता है। और यहाँ से जो लौह अयस्क का उत्पादन होता है उसे विशाखापट्टनम भेजा जाता है और विशाखापट्टनम से फिर ये लौह अयस्क जापान को निर्यात किए जाते हैं। तो प्रमुख रूप से छत्तीसगढ़ में दल्ली राजहरा, दल्ली राजहरा की पहाड़ियाँ और बैलाडीला और साथ ही साथ दुर्ग और कुछ मात्रा में हमें सरगुजा और बिलासपुर, रायगढ़ इन क्षेत्रों में भी हमें लौह अयस्क की उपलब्धता देखने को मिलती है।
फिर हम बात करते हैं झारखंड। झारखंड जो है वो भारत का लगभग 11 प्रतिशत लौह अयस्क उत्पादित करके चौथे स्थान पर है। और यहाँ पर हम देखेंगे उत्तम कोटि का जो लौह अयस्क है, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट लौह अयस्क हमें मिलता है। बच्चों, यहाँ पर बीच में मैं थोड़ा बताना चाहूँगी, हमने गोवा की जब बात की थी तो गोवा राज्य जो है वो दूसरे स्थान पर तो है लौह अयस्क के उत्पादन में भारत में, लेकिन यहाँ पर जो लौह अयस्क उत्पादित किया जाता है वो एकदम निम्न कोटि का, निम्न किस्म का लौह अयस्क उत्पादित किया जाता है। जो लिमोनाइट है, सीडेराइट है, ये लो क्वालिटी के लौह अयस्क यहाँ पर मिलते हैं। लेकिन हम जब झारखंड की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ देखते हैं दोनों ही जो उत्तम किस्म का, चाहे वो मैग्नेटाइट हो या हेमेटाइट, दोनों ही हाई क्वालिटी के जो लौह अयस्क हैं यहाँ पर उत्पादित किए जाते हैं। और आ, हम झारखंड में भी देखते हैं इसके जो प्रमुख क्षेत्र हैं, सिंहभूम है, नोआ मंडी है, धनबाद है, हजारीबाग है, ये जो हैं, और रांची झारखंड के प्रमुख लौह अयस्क उत्पादक जिले हैं, क्षेत्र हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कर्नाटक। कर्नाटक में प्रमुख रूप से आपका कुद्रेमुख है, केमानगुंडी है, चित्रदुर्ग और शिमोगा, ये कर्नाटक के प्रमुख लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र हैं। अब भारत में इन सभी के अतिरिक्त ये तो प्रमुख लौह अयस्क उत्पादक हैं जो सबसे अधिक मात्रा में लौह अयस्क का उत्पादन करते हैं। अब इन सब के अतिरिक्त भी आ, कुछ क्षेत्रों में आंध्र प्रदेश के कुछ क्षेत्र, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान और साथ ही साथ तमिलनाडु, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और जम्मू कश्मीर, इन क्षेत्रों में भी हमें लौह अयस्क की कुछ मात्रा कुछ कुछ क्षेत्रों में देखने को मिलती है।